सभी दिल्ली और दिल्ली के आसपास और जो देश और दुनिया से जो लोग आ रहे हैं, वो नागपुर के सभी लोगों से मिलना चाहते हैं। इसलिए नागपुर के सभी लोग जितनी ज़्यादा संख्या में हो सके वहाँ आए। समण संघ की पहली अंतर्राष्ट्रिक यानी अंतरराष्ट्रीय इंटरनेशनल समण संघ संगति असेंबली नागपुर के नागलोक में 2 अप्रैल 2022 को सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक होनी तय हुई है। दिल्ली से, पूरे देश से और दुनिया से लोग उसमें आ रहे हैं। जितने भी नागपुर या नागपुर के आसपास के हमारे समण संघी यानी कि जो महासमण बुद्ध के वंशज लोग, जो महासमण डॉक्टर Ambedkar के वंशज लोग, जो महासमण पुराने महापुरुष उनके समण संघ के समण संघी लोग, जो सारे के सारे समण संघ में, समण संखति में, श्रमण संस्कृति में यकीन रखते हैं, वो सभी लोग नागलोक 2 अप्रैल 2022 दिन शनिवार को सुबह 10 बजे पहुँचें। 150 रुपये की वहाँ पर एंट्री रखी गई है, जिसमें 100 रुपये खाने के हैं और 50 रुपये नाश्ते के हैं। जो लोग अपना खाना लेके आएंगे नागपुर, नागपुर के आसपास, उनके लिए 100 रुपये की छूट है, 50 रुपये उनको देने पड़ेंगे, क्योंकि हॉल का किराया, बाकी सब चीज़ों का किराया उसमें शामिल है। सभी दिल्ली और दिल्ली के आसपास और जो देश और दुनिया से जो लोग आ रहे हैं, वो नागपुर के सभी लोगों से मिलना चाहते हैं। इसलिए नागपुर के सभी लोग जितनी ज़्यादा संख्या में हो सके वहाँ आएँ, लोगों से मिलें, व्यवहार बढ़ाएं, अपने समण संघ को, संखति संघ को, समण संखति संघ को, श्रमण संस्कृति संघ को मजबूत करें। हर व्यक्ति जो वमण नहीं है वो समण संघ का पैदाइशी सदस्य होता है। ये समण संघ बुद्ध के समय से और बुद्ध के समय से भी पहले से, भारत जब जम्बूद्वीप या जम्बूद्वीप से पहले भी जब ये गोंडवाना लैंड होता था, तब से ये समण संघ, समण संखति या श्रमण संखति चली आ रही है।
उसी का हिस्सा, उसी के नियम, उसी के अनुसार ये काम करता है। आइए यही पस्सी को और आकर देखिए, अपने सवाल अपने जवाब यहाँ कीजिए। ओपन सेशन होता है, कोई भी व्यक्ति समण संघ कैसे काम करता है, समण संघ में कौन लोग हैं, समण संघ में उसकी क्या भूमिका है, समण संघ पैसे क्यों नहीं ले लेता, समण संघ में नेता क्यों नहीं होता, समण संघ में राजनीति क्यों नहीं होती, समण संघ कैसे लोगों का वेलफेयर करेगा, समण संघ क्या है, कब से है, कहाँ है, वो सारे सवालों के जवाब आपको वहाँ आकर मिलेंगे।